नमस्कार, मैं अंकिता आज आपके लिए लेके आई हूँ सर्दियों की ऐसी खास मिठाई की रेसिपी जिसमें आपको ना तो चाशनी की ज़रूरत है, ना मावा, ना आटा, ना मैदा, ना बेसन, ना सूजी, ना घी। तो आप सोचिए ये मिठाई बनी कैसे, ये जानने के लिए तो आपको वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा। और अगर आपने कभी भी पहले घर पे मिठाई ना बनाई हो तो भी आप इसे एक बार में ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए ये हेल्दी और टेस्टी मिठाई बनाना शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए यहाँ हम लेंगे एक कटोरी सफ़ेद तिल। अब तिल को हमें चटकने तक भून लेना है, हल्का सा ही भूनना है इसको हमें, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तिल हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, ये हमें सर्दी से तो बचाते हैं, साथ के साथ हमारे शरीर में जो कैल्शियम की कमी होती है उसको भी ये पूरा करने में मदद करते हैं। तो आप सर्दियों में अपनी डाइट में तिल का इस्तेमाल किसी न किसी रूप में ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए तिल अच्छे से चटक गए हैं, इनका हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है, यानी कि ये अच्छे से भुन गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इनको ठंडा करने के बाद एक मिक्सी जार में डाल लेंगे और इनका बिल्कुल बारीक पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए इतना बारीक हमें इनका पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। अब हम एक प्लेट ले लेंगे और ये तिल का पाउडर इस प्लेट में डाल देंगे। और अब हम लेंगे एक कटोरी मिल्क पाउडर। इसमें मैंने दो चम्मच बूरा डाल दिया है मीठे के लिए। आप चाहें तो चीनी का पाउडर भी पीस के इसमें मिला सकते हैं। इसमें मैंने दो चम्मच बूरा डाला है क्योंकि मिल्क पाउडर भी मीठा होता है, इसलिए हमने इसमें थोड़ा ही मीठे का इस्तेमाल किया है। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। इस मिठाई को बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये सिर्फ 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, एकदम मुंह में जाते ही घुल जाएगी, इतनी स्वादिष्ट ये मिठाई बनकर तैयार होगी। अब हम इसमें एक चम्मच मलाई डाल देंगे और इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक साथ ज़्यादा मलाई नहीं डालेंगे, नहीं तो ये बैटर पतला हो जाएगा और इसकी मिठाई अच्छे से नहीं बन पाएगी। मलाई और मिल्क पाउडर डालने से इसमें खोए का टेस्ट आएगा और मिठाई बिल्कुल नरम बनकर तैयार होगी। और देखिए एक चम्मच मलाई डालने के बाद भी ये बैटर सूखा सूखा सा है, तो इसमें दो चम्मच मलाई के और डाल देंगे। और मलाई डालने के बाद इस मलाई को भी हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे। ज़रूरत लगी तो हम इसमें और मलाई डालेंगे। अभी भी ये बैटर थोड़ा सा सूखा लग रहा है, तो जो बची हुई एक चम्मच मलाई है वो भी हम इसमें डाल देते हैं। तो इसमें हमारी टोटल चार चम्मच मलाई लगे हैं। ये घर के दूध की फ्रेश मलाई है। तो देखिए मलाई को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करके हमें इस तरह से इसको इकट्ठा कर लेना है। अब हम इसको दो हिस्सों में बांट लेते हैं, बराबर हिस्से कर लेंगे इसके दो। अब इसके एक हिस्से में हम ऑरेंज कलर वाला फूड कलर डाल देंगे थोड़ा सा, और कलर डालने के बाद इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि कलर इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसका बिना कलर वाला दूसरा हिस्सा ले लेंगे और इसके भी दो हिस्से कर कर इसको बिल्कुल चिकना कर लेंगे इस तरह से। और अब इसका इस तरह से हम रोल बना लेंगे, बहुत ही आसानी से बन जाता है। और रोल बनाने के बाद इसको हल्का सा इस तरह से हम दबा देंगे। दूसरे हिस्से का भी हम इसी तरह से रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए एक रोल और बन गया है, इसको भी इस तरह से हल्का हल्का सा दबा देंगे। और दोनों रोल को हमें एकदम बराबर बना लेना है। और ये देखिए ऑरेंज कलर के भी हमने इसी तरह से बराबर रोल बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब ये वाइट कलर वाला हिस्सा उठा के ऑरेंज कलर के ऊपर इस तरह से रख देंगे और हल्का सा दबा देंगे। और अब ऑरेंज कलर का उठाएंगे और इस वाइट वाले के ऊपर रख देंगे और इसको भी अच्छे से चिपका देंगे। चारों रोल को हमने बिल्कुल अच्छे से चिपका देना है। इस तरह से हाथ से हल्का हल्का सा दबाते हुए बिल्कुल अच्छे से इनको सेट कर देंगे। ये देखिए ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गए हैं। अब इन्हें उठाकर हम फॉइल पेपर के अंदर रख देंगे। इस तरह से रखने के बाद हम इसे फॉइल पेपर से अच्छे से कवर कर देंगे। फॉइल पेपर में रोल करने के बाद अब हम इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। दो घंटे के बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। अब हम इसका फॉइल पेपर हटा देते हैं। अब इस मिठाई को फॉइल पेपर से आराम से बाहर निकाल लेते हैं। देखिए बहुत अच्छे से सेट हो गई है ये मिठाई। पहले इसे चाकू से हल्का सा साइड से काट लेते हैं। साइड से हल्का सा काटने के बाद अब हम इसके बराबर पीस काट लेंगे। और देखिए चाकू के काटने से ही आपको पता चल रहा होगा ये जो मिठाई है कितनी नरम बनी है। और देखिए कितनी खूबसूरत एकदम कलरफुल बाजार जैसी मिठाई बनकर हमारी तैयार हो गई है। अब बाकी के सारे पीस भी हम इसी तरह से काट लेते हैं। जब कभी भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो या आपके घर में कोई मेहमान आ जाए तो आप इस तरह से मिठाई बनाकर खाइए और उनको खिलाइए। और यकीन मानिएगा ये मिठाई खाने के बाद कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि आपने इसे बिना खोए के घर पर बनाकर तैयार किया है। अब मैं आपको इस मिठाई का एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए ये जो मिठाई है कितनी नरम बनकर तैयार हुई है।
तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।